Hello दोस्तों यार, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों काफ़ी दिन के बाद वीडियो आ चुकी है brisk EV की तरफ से, जो कि कुछ महीनों पहले टेस्टिंग चल रही थी, बट फाइनली 2024 के brisk EV कैसी रहने वाली है, कौन कौन से मॉडल रहने वाले, कौन से फीचर्स देखने को मिलेंगे, पूरा कम्प्लीटली वेबसाइट अपग्रेड हो चुका है, जो कि हम इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। और इस electric scooter में 175 किलोमीटर से लेकर ट्रिपल थ्री किलोमीटर तक रेंज देखने को मिल जाती है। फीचर्स भी सभी मिलेंगे, fix battery and removable battery मिलने वाली है, Lfp battery रहेगी, बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी देखने को मिलेगा। जैसे कि electric scooter में मेनली फायर की दिक्कत काफ़ी आती है, आग लगती है, तो इससे बचने के लिए brisk EV फर्स्ट टाइम अपने electric scooter में सबसे अलग बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम देने वाली है अलग से। तो चलिए यार दोस्तों डिटेल में बात करते हैं, without any waste time let's start this video. सबसे पहले बात करते हैं कि यार मॉडल के बारे में कि यार फाइनली अभी जो वेबसाइट पर अपडेट हुआ है उसमें कौन कौन से मॉडल देखने को मिलेंगे। तो इसमें दो मॉडल रहेंगे, Origin and Origin Pro. Origin जो मॉडल रहेगा वो एक मीडियम रेंज वाला मॉडल रहेगा जिसमें 175 किलोमीटर की रेंज रहेगी, एंड जो सेकंड वाला मॉडल है ओरिजिन प्रो जिसमें ट्रिपल थ्री किलोमीटर की रेंज मिलेगी, जिसमें one fix and one removable battery देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं ओरिजिन के मॉडल के बारे में। इसमें आपको 65 kmph का स्पीड मिलेगा। दोनों मॉडल में बेल्ट ड्राइव मोटर देखने को मिलने वाली है। 175 किलोमीटर की रेंज फिक्स बैटरी इसमें रहेगी। दोनों ही मॉडल में Lfp battery रहेगी। जीरो टू फोर्टी की बात करें तो 5 सेकंड में जाती है, क्योंकि ये जो ओरिजिन मॉडल रहेगा वो एक मिड प्राइस में देखने को मिलने वाला है। उसके बाद फीचर्स की बात करें तो इसमें 7 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, लेकिन इसमें कुछ लिमिटेड फीचर्स देखने को मिलेंगे। जो ओरिजिन प्रो रहेगा आगे वाला मॉडल, उसमें आपको ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलेंगे, लेकिन काम के फीचर्स ओरिजिन मॉडल में भी देखने को मिलेंगे। और जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम अलग से दिया है फॉर सेफ्टी के रिगार्डिंग, तो वो दोनों भी मॉडल में देखने को मिलेगा। और लुक की बात करें तो लुक काफ़ी बल्कि लुक है, जैसे कि इन्होंने एट एक्सपो में शोकेस किया था, बट उसमें पूरी तरह से कम्प्लीटली लुक को अनवील नहीं किया है, बट वो डेफिनेटली काफ़ी बल्कि रहने वाला है। जैसे एक्टिवा आती है आईसी इंजन में, उस लुक के आसपास इसका लुक देखने को मिलेगा, काफ़ी बड़ी सीट देखने को मिलेगी। अगर हम ओरिजिन मॉडल की एक्सपेक्टेड प्राइसिंग की बात करें, 1,20,000 से लेकर 1,25,000 तक एक शोरूम प्राइस देखने को मिल सकती है, क्योंकि नया ब्रांड है तो ज़्यादा प्राइस नहीं रखेगा। स्टार्टिंग वाले यूजर के लिए प्री बुकिंग जो लिमिटेड टाइम के लिए रहेगी उनके लिए कम प्राइस देखने को मिलेगी। बात करते हैं अभी ओरिजिन प्रो के बारे में, जो कि ट्रिपल थ्री किलोमीटर की रेंज मिलती है, सबसे ज़्यादा रेंज वाला मॉडल। ओरिजिन प्रो में आपको 85 kmph का स्पीड मिल जाता है। इसमें भी बेल्ट ड्राइव मोटर है, लेकिन ज़्यादा कैपेसिटी की मोटर आपको देखने को मिल जाती है। हालांकि कंपनी ने अभी कितना कैपेसिटी की मोटर रहेगी वो अभी तक अनवील नहीं किया है, बट बेल्ट ड्राइव मोटर रहने वाली है, जो कि यार काफ़ी टेस्टिंग वगैरह की है उसमें देखी गई है। जीरो टू फोर्टी की बात करें तो ये 3.3 सेकंड में जाती है, मतलब अच्छा पिकअप है। ग्रेडेबिलिटी की बात करें तो 18 डिग्री की ग्रेडेबिलिटी देखने को मिल जाती है। रेंज ट्रिपल थ्री किलोमीटर की है। इसमें जो बैटरी होगी one fix and one removable battery रहने वाली है, Lfp battery रहेगी। एंड इसमें भी Battery management system next level का अलग से देखने को मिलने वाला है। सेवन इंच का डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, बट पहले के मॉडल से इसमें ज़्यादा फीचर्स देखने को मिलेंगे। जिनको भी ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो उनके लिए ये ओरिजिन प्रो वाला मॉडल बेस्ट रह सकता है। और गाइस कंपनी का जो कहना है कि इस electric scooter का जो टॉप स्पीड है वो 85 kmph इसलिए रखा है जिससे आपको अच्छी रेंज मिल सके। ओला से अगर हम कंपेयर करते तो ओला 100 प्लस kmph का स्पीड देता है, लेकिन रेंज काफ़ी ड्रॉप हो जाती है। अगर हम ओरिजिन प्रो की एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग एंड प्राइसिंग की बात करें तो ये कंपनी नेक्स्ट एक दो महीने में मई 2024 के एंडिंग तक इस electric scooter को इंडियन मार्केट में फाइनल लुक के साथ अनवील करने वाली है। और जो प्राइसिंग रहेगी वो स्टार्टिंग वाले यूजर के लिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेकर वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग रहने वाली है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि नया ब्रांड है तो ज़्यादा प्राइस नहीं रखेगा, स्टार्टिंग में जो लॉन्चिंग करेंगे तब इसकी प्राइसिंग कम होगी, आगे के यूजर के लिए थोड़ी सी इंक्रीज हो सकती है, लेकिन इस प्राइस के आसपास इसकी प्राइसिंग देखने को मिलने वाली है। और देखा जाएगा इस तो brisk EV एक अच्छी electric scooter है, काफी बल्कि है, सबसे ज़्यादा रेंज देती है, one fix and one removable battery भी है, Lfp battery भी है, फीचर्स भी मिलने वाले हैं और अच्छे प्राइस में जल्दी ये electric scooter लॉन्च होने वाली है। सो गाइस ये थी कुछ आज की नई अपडेट brisk EV की तरफ से। फाइनली इन्होंने वेबसाइट पर भी अपडेट करना चालू कर दिया है। आप इनके गूगल पर जाकर वेबसाइट भी चेकआउट कर सकते हैं, उसमें दो मॉडल लिस्ट किए हैं। तो चलिए गाइस दोस्तों मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए।